आयोध्या राममंदिर परिसर में बालमी की महराज की मूर्ते के इस्थापना की की गई मांग। परंतुप्रदेश सरकार द्वारा ये फैसले से उत्तां परिदेश का समष बालमी की समाज खफा है क्योंकि आयोध्या में राममंदिर निर्मार के साथ सी राम लला का अस्तित्व लिखने वाले बालमी की महराज की भव्य मूर्ती मंदिर को मुख्य परिसर में इस्थापित किले यह मांग करता है की राम मंदिर का संपूर किया जाने है तुँ पर मूर्ती को मंदिर परिश्र में इस्थापित किया जाए क्यापण देने वालों में पिर्देश, अध्यश, जस्पाल सिंग बालमी की, राही बालमी की, अश्वनी कुमार थापा, संजे कुमार बालमी की, सुन्दर राही बालमी की, विबेक बालमी की, अशोक कुमार बालमी की आधी लोग मौजूद थे। अधिकार मंतरा ले और उस्तर प्रदेश के मुख्य मंतिजी ले गातल सवत वया है इदादेगारी माध्दम से जिसमें आज आज आपके माध्दम से बदा देना चाहता है जो बड़ा हर्स का निसाए का अयवध्या में राम मंदे के निमा के अजाला है और उनकी दुफद उ आज बालवी समाज के साथ बहुत बड़ा निया होने जा रहा है तो मैं जिलादिगारी माध्दम के यहीं अनुरत करने चाहे हुआ हुआ है कि आयोध्या में भवान बालवी की महराज का एक भव मंदर इस्थाबत किया जाए मुख्य को आप है भवान बालवी की जी है जो आज घर घर में हिंदु घर में पड़ी आती है आज जो राम को मानने वाले लोग है भवान बालवी की जी देन है भवान बालवी की जी देन है जो माता सीताज के लक्षव हुए, लपकुछ के लक्षव हुए और उन्हें ऐसा संपूर ज्यान पर अबराबराश संब रहने के बाद, आज उसका सिलप्त अबरी भर्णा भारा सरकार यह दे रही है, तो उनका निर्मान, निर्मान नहीं किया जा रहा है, तो हम इसी हम लगए हुए, हम लगए हुए, टूज मैं के लगए हुए, यह बचाने के लगए हुए